Hello students, this is Surbhi Tiwari and you are watching your favorite educational channel Magnet Brains, जहां पर हम आपको देते हैं 100% फ्री क्लासेस। 100% का मतलब क्या होता है कि दो चैप्टर के बाद क्या आपसे फी डिमांड की जाएगी? जी नहीं, यहाँ पर आपको किसी भी तरीके का फी पेड सब्सक्रिप्शन लेने की ज़रूरत नहीं है। आपको यहाँ पर Hindi medium, English medium, CBSE, state board, writer के बुक्स का सॉल्यूशन प्लस एनटीएससी ओलंपियाड जैसे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की प्रिपरेशन सब कुछ करवाई जाती है 100% फ्री ऑफ कॉस्ट। हम स्टार्ट करने जा रहे हैं Class 6 का Science सब्जेक्ट। वेल Science के अलावा भी आपके बाकी सब्जेक्ट्स हैं जो कि आपको ये सारे टीचर्स पढ़ाते हैं, जिनमें से कुछ आपको इंग्लिश, कुछ हिंदी, सोशल पढ़ाते हैं। इनका साथ होगा तभी तो आप होंगे कामयाब और एग्जाम्स में ला पाएंगे बहुत अच्छे नंबर। तो भाई इनके वीडियोस भी जरूर देखिए। और चलिए अब शुरुआत कर देते हैं Class 6 के Science के चैप्टर नंबर 6 की, जिसका नाम है changes around us. तो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि लास्ट वीडियो हमारा किससे रिलेटेड था। तो लास्ट वीडियो में मैं आपको बता चुकी हूं इस चैप्टर का इंट्रोडक्शन प्लस reversible change क्या होता है, इसके बारे में हमने डिस्कस किया था। तो हमने देखा कि यार बहुत सारे चेंजेस हमारे आसपास हो रहे हैं। पहले एक एप्पल था, उसको मैंने कट कर दिया, वो दो पार्ट में टूट गया, ये भी एक चेंज हो गया। आ, मेरे पास पेंसिल थी, मेरे से गलती से वो टूट गई, ये भी एक चेंज हो गया। एंड आज मैं थोड़ी सी आ, दुबली लग रही हूँ, लेकिन कुछ महीनों बाद मैं मोटी दिखने लगी थी, तो ये मेरा एक चेंज हुआ। मेरे नेल्स पहले छोटे थे, अब बढ़ के बढ़ चुके हैं, तो ये भी एक चेंज है। आ, किसी बच्चे का हेयर जो है पहले छोटे थे लेकिन लंबे हो गए, तो ये भी एक चेंज हो गया। तो मैंने देखा कि यार बहुत सारे चेंज है मेरे आसपास। ये तो मैंने अपनी बात करी, आसपास बहुत सारे तरीके के चेंजेस है और इन्हीं चेंजेस की स्टडी करके कई बार जो हमारा आ, कई नई चीज़ों का इन्वेंशन किया जाता है, Science के कुछ प्रोजेक्ट्स किए जाते हैं। तो भाई इन चेंजेस को तो ज़रूर पढ़ना चाहिए। लेकिन मैंने देखा कि यार इतने सारे चेंजेस हैं तो मैंने उन्हें कैटेगराइज कर लिया। सबसे पहले मैं पढ़ूंगी रिवर्सिबल और irreversible changes के बारे में, फिर बाकी की कहानी हम नेक्स्ट क्लासेस में, हम जब सेवेंथ एट्थ में पहुंचेंगे तब सीखेंगे। तो जिसमें मैंने आपको रिवर्सिबल चेंज के बारे में बताया था कि रिवर्सिबल चेंज एक ऐसा चेंज होता है जिसमें हम जिस भी सब्सटेंस में कुछ चेंज करते हैं तो हम उसे वापस से उसकी ओरिजिनल पोजीशन में ला सकते थे। जैसे कि पेपर को फोल्ड कर दिया, तो पेपर को फोल्ड किया मतलब आपने उसमें चेंज कर दिया, लेकिन आपने बोला कि नहीं नहीं पेपर फोल्ड नहीं करना, तो आपने उसे खोल दिया, तो वो वापस से ओरिजिनल पोजीशन पे आ गया। आपने बलून को ब्लो कर दिया, आपकी मम्मा ने कहा नहीं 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 आज नहीं, कल अपन उसको डेकोरेट करेंगे, तो आपने उसे वापस से उसकी हवा निकाली और उसे वापस उसे ओरिजिनल शेप में कर दिया। ठीक है, तो ये सारे चेंजेस थे रिवर्सिबल चेंजेस, जिसका वीडियो जरूर देखिएगा, ये हमारा प्रीवियस वीडियो है। अब जो आज हम टॉपिक कवर करेंगे वो है इरिवर्सिबल चेंज। अब what if अगर जो बलून आपने ब्लो किया था, अगर आप उसमें इतनी एयर डाल दें कि वो फट जाए, बर्स्ट हो जाए, तो क्या होगा? छोटे छोटे टुकड़े आपको मिलेंगे। क्या आप इसे दोबारा से बलून बना पाएंगे? नहीं।
एक और एग्जाम्पल हमने पढ़ा था चपाती या रोटी का कि अगर मैंने डो लिया, उसकी बॉल बना करके उसको फ्लैट करके रोटी बना दिया, तो हम उसको दोबारा से रिवर्स कर सकते हैं, मतलब अगेन उसको बॉल में कन्वर्ट, कन्वर्ट कर सकते हैं। लेकिन जो रोटी आपने बनाई थी, आप थोड़ी देर के लिए पानी पीने गए, आपकी मम्मा आई और उन्होंने उसे बर्नर पर सेक दिया, उसे पका दिया, तो क्या अब आप उससे बॉल बना पाएंगे? जी नहीं। तो जो एक और एग्जाम्पल हमने देखा था एरोप्लेन का, कि एरोप्लेन का पेपर तो आपने नॉर्मली फोल्ड करके उसे एरोप्लेन में शेप में कन्वर्ट कर दिया और जब आप उसे खोलेंगे तो वो पेपर बन जाएगा। अब, अब क्या हो कि आपका छोटा भाई आया, उसने उस पर कट कर दिया, उसे कट कर दिया छोटे छोटे पार्ट्स में। क्या आप उन छोटे छोटे पार्ट से अगेन वो पेपर को ऑब्टेन कर पाओगे? ऑब्टेन मतलब दोबारा से आप उसको वही से आपको वही पेपर मिल पाएगा? नहीं मिल पाएगा। तो ऐसे सारे चेंजेस जिसमें हम ऑब्जेक्ट को दोबारा से रीस्टोर या दोबारा से उसे सेम साइज से शेप का सेम कलर का नहीं कर पाते हैं, वो सारे चेंजेस जो हैं वो irreversible changes कहलाते हैं। तो irreversible changes की अगर डेफिनेशन की बात की जाए तो डेफिनेशन क्या दे सकते हैं आप? A change is called irreversible, वो चेंज इरिवर्सिबल कहलाता है if it can not be changed back again, हम उसे दोबारा से चेंज ना कर पाए, दोबारा से उसे ओरिजिनल पोजीशन पे ना ला पाए, या फिर in an irreversible change new materials are always formed, sometimes these new material are useful to us. अब ये जो सेकेंड लाइन है ना, इस लाइन पर मैं बाद में आती हूँ, फिलहाल मैं आपको इरिवर्सिबल के एक और आसान सी डेफिनेशन बताती हूँ। क्लियर है? सो ये डेफिनेशन को यहीं पर थोड़ा सा छोड़ देते हैं। नीचे देखिए, अभी सिर्फ हमें इरिवर्सिबल को एक्सप्लेन करना है तो हम कैसे कर सकते हैं। So the change in which the matter cannot be brought back to its original state, तो वो सारे चेंजेस जिसमें मैटर को उसकी ओरिजिनल स्टेट में दोबारा से नहीं लाया जा सकता है, वो सारे चेंजेस क्या कहलाते हैं? वो सारे चेंजेस जो हैं वो irreversible changes कहलाते हैं। आप इन दोनों में से कोई भी एक डेफिनेशन पिक कर सकते हैं। आप ये भी लिख सकते हैं, a change is called irreversible if it can not be changed back again. हम अगर उसमें दोबारा से चेंज ना कर पाए, उसको दोबारा से उसके ओरिजिनल पोजीशन पर ना ला पाए, तो वो चेंज किसी चीज का इरिवर्सिबल चेंज कहलाता है। सो, uh, एग्जाम्पल के लिए burning of paper changes it into ash and smoke. अगर आप पेपर को बर्न कर रहे हो तो क्या होगा? चलिए इस डेफिनेशन पर बाद में आते हैं, इस पॉइंट पर, लेकिन सबसे पहले तो मैं इसके आगे की लाइन आपको बताना चाहती हूँ कि इरिवर्सिबल चेंज में हमेशा क्या होता है, एक नया मटेरियल फॉर्म होता है। ठीक है, इरिवर्सिबल एक ऐसा चेंज होता है जिसमें नया मटेरियल फॉर्म होता है। तो आप दो पॉइंट जरूर लिख के आइएगा। The change in which the matter cannot be brought back to its original state is known as irreversible change and in irreversible change a new material are always formed. एक नया मटेरियल हमेशा बनता है। कैसे बनता है? तो इस लाइन को समझने के लिए मैं इसको पूरा रफ कर देती हूँ और इस लाइन को समझने के लिए हम एग्जाम्पल लेते हैं हमारे इस एग का। भाई एग तो बहुत सारे बच्चे खाते होंगे, कुछ नहीं भी खाते होंगे, लेकिन उनको पता होगा। तो भाई एग जो होता है, जब आप उसे तोड़ देते हो तो क्या आप उसे दोबारा से जोड़ करके बना सकते हो? नहीं, वो टूट गया तो टूट गया। अब इस एग को मैंने क्या किया, मैंने इसका ऑमलेट बना दिया। क्या ये दोबारा से एग में कन्वर्ट हो पाएगा? नहीं हो पाएगा। क्यों? क्योंकि आपने इसको चेंज कर दिया, ऑमलेट बन गया। अब इस ऑमलेट से आप कुछ भी कर लो, आप वापस से एग नहीं बना पाओगे। ठीक है, तो ये कैसा चेंज हुआ? एक इरिवर्सिबल चेंज हुआ। अब यहाँ पे आपको नया मटेरियल क्या मिल रहा है? तो ये आपका ऑमलेट जो है ये आपका न्यू मटेरियल है, ये आपका न्यू सब्सटेंस है, जो कि आपने किसी एक चीज, चीज को चेंज करके क्या किया है, बनाया है, है ना। आपने इसको तोड़ा, मतलब आपने इसके शेप को चेंज कर दिया, और शेप को चेंज कर दिया जब आपने उसको फ्राइंग पैन पर पका दिया, मतलब जब आपने उसको हीट दे दी तो वो और ज्यादा चेंज हो गया। ठीक है, तो इसका मतलब कि एक नया मटेरियल हमें मिल गया है और sometimes these new material are useful to us. और क्या लिखा था हमने कि कई बार ये जो नया मटेरियल होता है ये हमारे लिए यूजफुल होता है, तो ये यूजफुल है, हम बिल्कुल इसे खाते हैं। ठीक है, तो भाई न्यू मटेरियल फॉर्म हुआ ऑमलेट, जिस जो कि एक यूजफुल है। अब कई इरिवर्सिबल चेंजेस देखिए कि आपने वुड को बर्न किया, जिससे आपने खाना पकाया, या आपको ठंड लग रही थी, किसी जंगल में आप पिकनिक मनाने गए थे, तो आपने थोड़े से वुड्स के लॉग्स को जला दिया। तो जैसे ही आप जलाते हैं तो आपकी गर्मी हट जाती है, तो आपका, आपने उसको यूज़ किया। लेकिन क्या ये वुड, वुड जो है, जो जल चुकी है, क्या इसका जले हुए पोर्शन को आप वापस से वुड में कन्वर्ट कर पाओगे? जी नहीं, क्योंकि वो किस में कन्वर्ट हो जाती है? वो कन्वर्ट हो जाती है ऐश में, स्मोक में, जैसा यहाँ कहा गया था। For example burning of paper changes into ash and smoke. Similarly paper की तरह लकड़ी या वुड भी किस में कन्वर्ट हो जाती है? ऐश में और स्मोक में। सिमिलरली अगर हमने पेपर लिया था, उसको फोल्ड कर रहे थे तब तक तो ठीक था, लेकिन जब मैंने उसे कट कर दिया तो मैं क्या उसे दोबारा से उसकी ओरिजिनल पोजीशन पर ला पाऊंगी? कई बच्चे सोचेंगे यार हम टेप से कनेक्ट कर देंगे, तो आपने वहां टेप तो डाल दिया ना बीच में, ओरिजिनल कंडीशन मतलब जैसा वो था उसके बीच में कुछ और नहीं ऐड करना है। ठीक है, तो इसका मतलब आप उसे उसके ओरिजिनल शेप पर नहीं ला पाते। और अगर आपने पेपर को बर्न कर दिया, उसे जला दिया, तो अगेन वो ऐश में और स्मोक में कन्वर्ट हो जाएगा। सिमिलरली रोटी के बाद आपने उसको बेक करके ब्रेड बना दिया या चपाती बना दी, तो हम उसे दोबारा से उसके ओरिजिनल शेप में नहीं ला सकते हैं।
और ऐसे सारे सब्सटेंसेस जिनमें अगर कोई ऐसा चेंज कर दिया जाए जिससे वो दोबारा से अपने उसी पोजीशन में ना आ पाए, तो इन सारे सब्सटेंसेस के चेंज को आप कौन सा चेंज कहते हो? इसे आप कहते हो irreversible changes, मतलब जिनको दोबारा से आप रिवर्स नहीं कर सकते हो। तो ये क्या है? एक इरिवर्सिबल चेंज है। समझ में आई बात? तो हम इसे भी कुछ एक्टिविटी के साथ में और अच्छे से समझेंगे। अब आप बोलेंगे कि नहीं, हम नहीं मानते कि ये रिवर्सिबल है, तो एक्टिविटी करके देख लो। क्या करना है, take the same balloon which you used in activity 1, मतलब जिसमें मैंने आपको रिवर्सिबल चेंजेस में जो एक्टिविटी के लिए बलून बोला था ना, वही बलून उठा के लेके आइए। चलिए अगेन वीडियो पॉज करिए और फटाफट से लेकर के आइए। लेकर के आ गए, बहुत अच्छी बात है। अब उस बार हमने कहा था कि बलून में इतनी एयर को आपको, आ, ब्लो करना है जिससे कि वो फूल जाए, ठीक है। लेकिन इस बार मैं बोलूंगी कि आप उसमें इतनी एयर को, अ, डालिए कि वो इस तरह से बर्स्ट हो जाए, फट जाए, ठीक है। So take the same balloon which you used in activity 1, blow it to its full size and tie its mouth with a string tightly, and उसके माउथ को टाइटली स्ट्रिंग से कर लीजिए, ठीक है, या फिर इतनी एयर डालिए कि वो फट जाए। So prick it with the pointed tip of your pencil, oops it's burst. Well, क्या करना है आपको, इसे जल्दी से पेन से आपने क्या कर दिया, टच कर दिया, क्या हो गया, वो फूट गया। अब देखिए, क्या इससे फूटे हुए पार्ट से मैं अगेन बलून का शेप दे सकती हूँ? नहीं। लेकिन छोटी-छोटी सी क्या करते थे ना, जब हमारा बर्थडे हुआ करता था तो फ्रेंड्स आते थे, सारे बलून वलून सजा दिए। अब वो आ करके ना सब बहुत, कई इतने बेकार बच्चे होते हैं ना, मतलब अगर आप भी करते हैं तो कोई बात नहीं, लेकिन कई ऐसे स्टूडेंट्स होते हैं, कई ऐसे बच्चे होते हैं बर्थडे में जिनको बुलाओ, जिनका टारगेट रहता है कि इनके घर में अगर ये इतने सारे बलून लगे ना तो सबसे पहले मैं तोड़ूंगा जा करके। वो आते साथ ही फट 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 कर देते हैं। तो अब मैं छोटी थी, मुझे बहुत बुरा लगा। तो फिर क्या किया, मेरी मम्मी ने बोला, मेरे भाई ने बोला, बड़ा भाई है, उन्होंने बोला कि कोई बात नहीं, मैं आपको एक छोटा सा बलून दिखाती हूँ। तो उन्होंने एक चिटकोली बना दी। चिटकोली आई होप आप समझते होंगे, एक छोटा सा बलून। तो वो देख करके मैं बहुत खुश हो जाती हूँ। और अभी भी अगर किसी छोटे बच्चे को बड़ा बुरा लगता है कि मेरा बलून टूट गया, तो मैं उसे छोटा सा वो बना के ज़रूर देती हूँ। तो मैंने यहाँ पे क्या किया, या मेरे जो बड़े थे उन्होंने क्या किया था कि बलून तो फट गया, लेकिन उसकी मदद से हमने कुछ एक नया फॉर्म बना लिया, ठीक है। तो एग्जाम्पल तो ये लिया हमने ये, लेकिन इससे हमारी जो डेफिनेशन है वो बिल्कुल साफ हो रही है कि जी हाँ, ये एक irreversible change है। मैं उसकी मदद से बलून नहीं बना पाई, मतलब ये अपनी ओरिजिनल पोजीशन पर चेंज नहीं हो पाया, लेकिन एक नया सब्सटेंस फॉर्म हो गया जो कि कभी-कभी यूजफुल है। तो वही वो किसी के लिए छोटी सी जो, अ, बलून आप फूटे हुए बलून से जो आप बनाते हैं, चाहे किसी के लिए यूजफुल ना हो, लेकिन एक छोटे बच्चे के लिए उसका मन बहलाने के लिए वो बहुत ज़्यादा प्यारी लगती है, ठीक है। चलिए, तो इसका मतलब यहाँ पर ये एक इरिवर्सिबल चेंज है।
सो, अब एक्टिविटी फाइव, अब एक्टिविटी फाइव में आप वही सेम पेपर लेकर के आओ जिससे आपने कि क्या बनाया था, बल आपका एरोप्लेन बनाया था। अब उस एरोप्लेन को आपको क्या करना है, इस बार आपको इस पेपर पे इस तरह से एरोप्लेन को ड्रॉ करना है। देखो इससे आपको ना एरोप्लेन ड्रॉ करना भी सिखा रही हूँ मैं, आपकी एक साइंस टीचर के साथ साथ एक आर्ट एंड क्राफ्ट टीचर का भी काम कर रही हूँ। देखिए ऐसा आपको क्या करना है, सिर्फ एक ड्रॉ कर लेना है। आप क्या करोगे, अलग अलग, देखो और अच्छा डेकोरेशन का आइडिया बताती हूँ, इसको अलग अलग पेपर पे करो और इसको कट कर दो अलग अलग कलर के पेपर्स पर, और बढ़िया से अपनी वॉल पर कुछ इस तरह से, जैसे आपकी वॉल है ना, कुछ इस तरह से लगा दो अलग अलग एरोप्लेन्स को, बड़ा सुंदर लगेगा। चलो तो ये तो हो गई अपनी आर्ट एंड क्राफ्ट की बात। अब आ जाते हैं वापस से साइंस पे। तो हम यहाँ क्या देख रहे हैं कि भाई जब हमने इस पेपर को काट दिया तो क्या अब मैं इस पेपर को इसके ओरिजिनल इसी शेप में ला पाऊंगी? नहीं ला पाऊंगी। क्यों नहीं ला पाएंगे भाई? क्योंकि अब मैंने इसमें लगा दिया है कट। अब कट लगा दिया तो अब चाहे मैं इसे इसमें जोड़ भी दूं तो बीच में मुझे फेविकॉल लगाना पड़ेगा, टेप लगाना पड़ेगा। क्या मैं इसको उसके ओरिजिनल पोजीशन पे ला पाऊंगी? नहीं, ये थोड़ा सा उठा हुआ दिखेगा। मतलब कि यहाँ पर भी सब्सटेंस के साथ क्या हुआ, यहाँ पर भी सब्सटेंसेस के साथ में हमने इसका चेंज कर दिया जिसको मैं दोबारा से ऑब्टेन नहीं कर पा रही हूँ, ठीक है। और यहाँ पर एक लेडी बैठी हुई है, ठीक है, बड़ी खुश हो रही हैं, पेपर लिया और कट कर दिया, ठीक है। तो भाई इसकी जो सीनियर आई उन्होंने बोला ये क्या कर दिया यार, इससे तो मुझे वो कुछ और बनाना था। अब वो कंफ्यूज्ड कि क्या मैं इसको दोबारा जोड़ूं इतने सारे पीसेस को? जी नहीं आंटी जी, इसको आप दोबारा से नहीं कर सकती हो क्योंकि ये एक irreversible change है। अगर आप फोल्ड करती तो आप दोबारा से पेपर बना लेते क्योंकि वो एक रिवर्सिबल चेंज होता, बट यहाँ पे वो कहानी नहीं है। क्लियर है? चलो तो ये तो एक चीज क्लियर हुई हमें। अब देखते हैं next activity, that is activity 6। इस एक्टिविटी में अगेन आपने जो रोल आउट की थी रोटी, है ना, एक्टिविटी में पहले, अब आपको क्या करना है, उसको बेक कर देना है तवा, तवा पर। Suppose you are asked, ask the same three questions which you answered after activity 3, would you, uh, would what would you answer be now? Well, क्या क्वेश्चन पूछा था एक्टिविटी 3 में? सबसे पहले तो मैं आपको दोबारा से याद करवा दूं, मैंने आपसे इस एक्टिविटी में पूछा था कि क्या डो से जो आप बॉल बनाते हो आप उसको रोल कर लेते हो, तो जी हाँ रोल कर लिया। अब मैंने उस रोल की हुई रोटी को बेक कर दिया। क्या मैंने क्वेश्चन ये पूछा था आपसे कि क्या आप इससे दोबारा से बॉल बना पाओगे, तो आपने भाई उस टाइम पे कहा था जी हाँ बना पाएंगे। लेकिन अब क्या, जब आपने रोटी को सेक दिया, जब आपने रोटी को बेक कर दिया, उसे सेक दिया, तो वो किस में कन्वर्ट हो गई, एक चपाती में, रोटी में कन्वर्ट हो गई। भाई इससे कैसे बॉल बना पाएंगे हम, नहीं बना सकते ना। तो ये भी एक कैसा चेंज हुआ, irreversible change हुआ। लेकिन we, uh, sometimes we obtain, uh, new substances which are useful for us. जैसे कि यहाँ पे एक नया सब्सटेंस जो आपको मिला है जो कि आपके लिए बहुत यूजफुल है क्योंकि रोटी हम खा सकते हैं।
क्लियर है? So we see that the changes which have occurred in activity 4, 5, 6 can not be reverse. तो ये सभी जो एक्टिविटीज में हमने चीजें की वो रिवर्स नहीं की जा सकती। So you use a pencil and an eraser. With repeated use their shape and size changes. अब आपको बहुत सारा होमवर्क मिलता है, बहुत सारे टीचर्स आपसे बहुत कुछ करवाते हैं, नोट्स बनवाते हैं। क्लियर है? तो आप जो पेंसिल का यूज करते हो वो पेंसिल धीरे धीरे क्या होने लगती है, घिस जाती है, कम होती जाती है। क्या आप उसे दोबारा से ऑब्टेन कर सकते हो? नहीं। तो वो भी कैसा चेंज हुआ, एक इरिवर्सिबल चेंज हुआ। सिमिलरली मैंने आपको इरेजर दिया, आप इरेजर को दो तीन महीनों तक लगातार लिख के मिटाते रहे तो उसका आप देखते हो कि शेप जो है ना ऊपर से चेंज होना शुरू हो जाता है। ठीक है, जो आप नाम लिख देते हो ना कभी कभी इरेजर के ऊपर कि यार ये तो पूजा की है, ये इरेजर विकी की है, तो वो धीरे धीरे नाम क्या होता है, इरेज होना शुरू हो जाता है, क्योंकि जो रबर है वो जैसे जैसे आप मिटाते हो तो उसकी स्किन रब होते होते निकलती जाती है, है ना। तो ये क्या हुआ, आपका रबर एक इतना सा बड़ा एक छोटा सा बॉल बन जाता है। तो ये चेंज क्या हुआ, ये चेंज एक इरिवर्सिबल चेंज है। Can we reverse this changes? क्यों, क्या आप इसको रिवर्स कर सकते हो? रिवर्स का मतलब क्या है, जो जैसा था, आप कई बार वीडियो देखते होंगे ना कि डांस का वीडियो, कोई नीचे गिरा और आवाज़ आती है, वो वापस से खड़ा हो जाता है, तो वो एक रिवर्स है। तो क्या आप इसमें ये पेंसिल को, इरेजर को रिवर्स कर सकते हो? आपने अगर उसको छोटा कर दिया, आप वापस से उसके ओरिजिनल शेप पर ला सकते हो? नहीं ला सकते हो, क्योंकि ये इरिवर्सिबल चेंज है। You must have seen a potter working on his wheel. He shapes a lump of clay into a pot. ठीक है, वो lump of clay into a pot. ये क्या करता है, क्ले से क्ले की मदद से पॉट बना सकता है। Can this change be reversed? क्या इस चेंज को रिवर्स किया जा सकता है? तो भाई देखिए, अगर जब तक उसने उसे सॉलिड फॉर्म में नहीं किया है, या फिर हम कहें कि उसने उसको बेक नहीं किया, क्योंकि अगर आपने पॉटरी की होगी कभी तो आपने देखा होगा कि लंप को, क्ले को इस तरह से व्हील पर घुमाया जाता है और एक शेप दे दिया जाता है, वो सूखता है, बेक होता है और फाइनली वो अपने जो भी आप उससे बनाए हैं, पॉट बनाए हैं या कोई भी डेकोरेटिव आइटम अगर आपने बनाया है तो वो उस चेंज में आ जाता है। लेकिन अगर आप उसको दोबारा से तोड़ोगे तो वो फिर क्ले के फॉर्म में कन्वर्ट नहीं हो पाता है। So he then bake the pot in an oven. Now can this change be reverse? तो भाई जब तक कि वो बेक नहीं करेगा तब तक तो क्या होगा, तब तक तो हम उसको चेंज कर सकते हैं, लेकिन बेक करने के बाद हम उसको रिवर्स नहीं कर सकते। Some common changes are given in table. आगे एक टेबल है जिसमें which of these changes do you think can be reversed. We find that one we can group changes is to see if they can be reversed. ठीक है, चलिए तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, कहानी को समझने के लिए टेबल नंबर 6.1 पर चल, चलते हैं, जिसमें ये एनसीईआरटी वाले ना ये जानना चाहते थे आपसे कि आपको अभी तक रिवर्सिबल और इरिवर्सिबल समझ में नहीं आया है क्या। तो मैं बता दिया इनको कि बच्चों को, हमारे जितने भी स्टूडेंट्स हैं ना, वो सबको समझ में आ चुका है। तो मेरे आंसर लिखने से पहले आपके मन में वो आंसर आ जाना चाहिए।
Raw egg to boiled egg, ठीक है, क्या ये चेंज रिवर्स हो सकता है, यस और नो? तो आपको बताना है। रॉ एग था, अंदर से लिक्विड था, ऊपर से कवर था, आपने उसको बॉईल कर दिया, ऊपर से उसका कवर हटा दिया, लेकिन अंदर क्या हो गया, सॉलिड हो गया। क्या आप इसको दोबारा से लिक्विड बना सकते हो? बना सकते हैं क्या? अगर बना सकते हैं बोल रहे हैं ना तो गलत है, क्योंकि इसका आंसर होगा नहीं बना सकते। लिक्विड में कैसे कन्वर्ट करोगे? तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, यहाँ पर आपको लिखना है नो। ठीक है, बैटर टू इडली, अब ये जो इडली का बैटर है यहाँ पर लिखा हुआ था, मैंने इसको बेक किया और इडली बना दी। क्या इस इडली से दोबारा से मैं बैटर बना सकती हूँ? बताइए, सोचिए। आपने आंसर सोच लिया, बहुत अच्छी बात है, तो हम नहीं बना सकते। Wet clothes to dry clothes, है ना, अब आपने कपड़े धोए और उसे बाहर जाकर के सुखाने के लिए डाल दिया, क्या वो ऑटोमेटिकली गीले हो जाएंगे, दोबारा कंडीशन में आ सकते हैं? हाँ, अगर हम पानी डाल दें तो वो ज़रूर हो जाएंगे, लेकिन ऑटोमेटिक होगा क्या? नहीं होगा। तो भाई यहाँ पे wet clothes to dry clothes में दो चीज़ें आप मेंशन कर दो, ठीक है, without use of water no, automatically होगा क्या? क्योंकि देखिए जैसे आपने वेट क्लोथ्स को अपनी बालकनी में या छत पर बाहर जहां पर भी सुखाते हैं आप, आपने डाला तो उसमें क्या होती है फिर एवापोरेशन की प्रोसेस। जो पानी है वो हीट के कारण क्या होता है, धीरे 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 किस में कन्वर्ट हो जाता है, वेपर में कन्वर्ट हो जाता है, और जिसकी वजह से सूख जाता है आपका क्लोथ, है ना, स्टीम के फॉर्म में उड़ता जाता है और आपका जो क्लोथ है वो सूख जाता है। So woollen yarn to knitted sweater, अब आपके पास एक वुलन यार्न है, ठीक है, अब वुलन का यार्न है और निटेड स्वेटर है। अब भाई आपने इससे क्या बना दिया है, स्वेटर बना दिया। क्या मैं उसे वापस से यार्न में कन्वर्ट कर सकती हूँ? तो जो वुलन का यार्न होता है ना, उसमें एक सिंगल थ्रेड से ही पूरा स्वेटर निटिंग की जाती है, निटेड किया जाता है, ये हमने पढ़ा था। तो इसका मतलब कि इसको रिवर्स किया जा सकता है क्या? जी हाँ, हम कर सकते हैं। अगर हमने एक थ्रेड को खींचा तो पूरा का पूरा स्वेटर खुल जाएगा और वो यार्न में वापस से कन्वर्ट हो सकता है। ग्रेन टू इट्स फ्लोर, क्या आप ग्रेन को, ठीक है, फ्लोर में कन्वर्ट करके वापस से उसे ग्रेन में कन्वर्ट कर सकते हो? मतलब आप वीट लेकर के आए, आपने उसको पीस दिया, अच्छे तरीके से ग्राइंड कर दिया, तो वो किस में कन्वर्ट हो गया, फ्लोर में। अब क्या दोबारा से ग्रेन बनेगा? नहीं बनेगा, नहीं बनेगा, नहीं बनेगा। ठीक है, cold milk to hot milk, आपने किसी ठंडे, गर्म ठंडे मिल्क को हॉट मिल्क में कन्वर्ट किया, क्या आप इस हॉट मिल्क को दोबारा से ठंडा कर सकते हो? हाँ, कर सकते हैं। हम उसको फ्रिज में रख दें या फिर हम उसको ऐसे एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर पे या नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे आप अगर उसे छोड़ देते हो तो जी हाँ, कोल्ड मिल्क को हॉट मिल्क और हॉट मिल्क को कोल्ड मिल्क हम ये रिवर्स कर सकते हैं। तो ये yes. Straight string to a coiled string, एक स्ट्रिंग है, ठीक है, उसको आपने कोलाइड स्ट्रिंग मतलब कि एक लंबा सा तार था, मैंने उसको रोल कर दिया, कोलाइड कर दिया, ठीक है, ऐसा कर दिया, मान लीजिए ऐसा था और मैंने उसे ऐसा कर दिया, ठीक है, पहले ये कैसी थी? स्ट्रेट थी, और अब कैसी हो गई है? अब ये हो चुकी है कॉइल्ड, कोलाइड नहीं कॉइल्ड हो गई, मतलब मैंने उसको कॉइल्ड में इस तरह से कन्वर्ट कर दिया। तो क्या मैं दोबारा से इससे स्ट्रेट स्ट्रिंग बना सकती हूँ? जी हाँ, मैं वापस से उसे खींचूंगी और वो दोबारा से स्ट्रेट हो जाएगी। तो यस, यहाँ पर हम ये चेंजेस कर सकते हैं। ठीक है, तो ये क्या हुआ है, कुछ आपके रिवर्सिबल और irreversible changes का कॉम्बिनेशन है, कॉम्बिनेशन था, जिसमें से आपने ऑलरेडी आंसर सोच लिया होगा और आपने बता दिया होगा कि कौन सा रिवर्सिबल था और कौन सा इरिवर्सिबल था। क्लियर है? अब कुछ और एग्जांपल्स, आई होप आपने उसका शॉर्ट लिया था। अब कुछ और एग्जांपल्स, बड टू फ्लावर। अब आपका जो बड है वो धीरे धीरे ग्रो के फ्लावर में बदल गया। अब क्या उस फ्लावर से आप बड बना सकते हो दोबारा से? नहीं। तो ये कैसा चेंज हुआ? तो जिसमें भी नो लिखा हुआ है ना वो इरिवर्सिबल है, और जिसमें यस लिखा है वो रिवर्सिबल। मिल्क टू पनीर, अब मिल्क को आपने क्या किया, आपने उसमें लेमन डाला। मैंने आपको बताई थी भाई ये पनीर बनने की प्रोसेस कब बताई थी, हमारे लास्ट चैप्टर में। तो मिल्क को पनीर बनाने के लिए क्या करना पड़ता है, उसमें कुछ लेमन ड्रॉप्स डालते हैं आप, तो उसका सॉलिड पार्ट और लिक्विड पार्ट अलग हो जाता है। लिक्विड पार्ट को हम अलग कर देते हैं, सॉलिड पार्ट को बांध करके रखते हैं, उसे अच्छी तरीके से कपड़े से बांधते हैं ताकि उसमें जितना भी पानी का कंटेंट है वो निकल जाए, उसे दबा करके रखते हैं तो वो पनीर में कन्वर्ट हो जाता है। क्या आप इस पनीर से दोबारा से मिल्क को बना सकते हो? नहीं बना सकते हो। क्यों बनाएंगे हम, कैसे बना पाएंगे? नहीं बना सकते, क्योंकि हमने सॉलिड लिक्विड सबको अलग करके उसे छोटे पार्ट में अलग से एक पार्ट में कन्वर्ट कर दिया है। तो milk to paneer is a irreversible thing, irreversible change, इसलिए इसका आंसर क्या आएगा? इसका आंसर आएगा नो। कॉ डंग टू बायोगैस, ठीक है, काउ डंग जो होता है उसको बायोगैस में हमने कन्वर्ट कर दिया। गैस तो उड़ गई हवा में, बायोगैस का यूज कर लिया हमने। क्या इस बायोगैस से दोबारा से काउ डंग बन सकता है? जी नहीं बन सकता। कैसे बनेगा? पॉसिबल ही नहीं है, हमने उसको यूज कर चुके हैं। Stretched rubber band to its normal size, क्या एक रबर बैंड मैंने लिया और उसे स्ट्रेच कर दिया, क्या मैं उसे वापस से इस अनस्ट्रेच करके उसके नॉर्मल पोजीशन पे ला सकती हूँ? जी हाँ, ला सकते हैं। इसलिए ये क्या होगा, इसलिए ये एक रिवर्सिबल, सॉरी यहाँ पर हमें यस लिखना है, इसलिए ये एक रिवर्सिबल चेंज है। Ice cream to molten ice cream, ice cream थी, मैंने उसको पिघला दिया, वो आइसक्रीम पिघल गई, मोल्टन हो गई। दैट मीन्स क्या, क्या हम उसको दोबारा से फ्रीज करके आइसक्रीम बना सकते हैं? बना सकते हैं भाई, क्यों नहीं बना सकते हैं? तो ये एक क्या होगा, रिवर्सिबल चेंज होगा। तो इस टेबल से आई होप आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा कि रिवर्सिबल और irreversible changes क्या होते हैं और कौन-कौन से होते हैं। क्लियर है? सो आई होप आपको आज के इस वीडियो से irreversible changes के बारे में सारी बातें क्लियर हुई होंगी। इस चैप्टर के हमने बहुत सारे टॉपिक्स ना ऑलरेडी कवर कर लिए हैं, जो कि इंट्रोडक्शन था, reversible changes थे, उसमें कुछ एक्टिविटीज़ थी।
जो इस वीडियो के अलावा भी हमने कवर किया हुआ है। तो आप कहाँ से देखेंगे? आपको देखना है Magnet Brains की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर के। क्या करना है, www.magnetbrains.com जैसे ही आप टाइप करते हैं तो आपको एक स्क्रीन इस तरह से दिख जाएगी। इस स्क्रीन में नीचे की तरफ आपको बहुत सारे ऑप्शंस दिख रहे हैं, जैसे CBSE English medium, NTSE Olympiad, CBSE state board Hindi medium. तो आप जिससे भी बिलोंग करते हैं जस्ट उस पर क्लिक करें। क्लिक करते साथ ही आप Class 6 के स्टूडेंट्स हैं, Class 6 पर क्लिक करें, आपको फोल्डर दिखेगा जिसमें आप दो साइंस के और बहुत सारे दूसरे फोल्डर्स भी देख पा रहे हैं। तो इस साइंस के फोल्डर में क्या करना है आपको, आपको सुरभि तिवारी पर वॉच नाउ करना है, because this is a recent folder, है ना। सो, जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो नीचे आपको सारे चैप्टर्स दिखेंगे, उन चैप्टर्स के topics, sub topics, everything is there. Just आपको उसको क्लिक करना है। क्लिक करते साथ ही एक वीडियो ओपन हो जाएगा। इस वीडियो को स्टार्टिंग से एंड तक ज़रूर देखिए और अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक और कमेंट करके हमें ज़रूर बताइए। अब भाई कई स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो कि हिंदी मीडियम से होंगे, हिंदी से होंगे, तो हमारे पास आ चुका है Magnet Brains हिंदी, जिस पर आपको आपके सभी क्लासेस के सारे सब्जेक्ट्स के चैप्टर्स का सॉल्यूशन मिलता है 100% ऑफ फ्री ऑफ कॉस्ट, वो भी आपकी लैंग्वेज हिंदी में। क्लियर है? तो आप उस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। इसके साथ ही साथ आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब को शेयर करें अपने सेम क्लास के स्टूडेंट्स के साथ, साथ ही साथ उनके साथ जो कि आपसे थोड़े बड़े या छोटे हैं, क्योंकि हमारे पास है 100% फ्री क्लासेस किंडरगार्टन से क्लास 12 तक। और हमारे चैनल को जो है लाइक ज़रूर करें और सब्सक्राइब तो ज़रूर करना है, क्योंकि सब्सक्राइब करने से जितना भी रिसेंट अपडेट है related to your subject, related to your class, सब कुछ आप तक ना जल्दी पहुंच जाता है। तो अब हम मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay happy, stay healthy, thank you so much.